Hello friends, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ आप सबका। तो आज मैं कोई रेसिपी शेयर नहीं करने जा रही हूँ आपके साथ, पर मैं आज आपको जानकारी दूंगी इस मसाले के बारे में जिसे panchphoran भी कहते हैं। ये panchphoran मसाला जो है ये पांच खड़े मसालों को बराबर मात्रा में मिला के तैयार किया जाता है। इसे panchphoran कहते हैं क्योंकि ये पांच मसालों को मिक्स करके बनाया जाता है, जिसमें होता है ज़ीरा, सौंफ, मेथी, कलौंजी और काला सरसों। इसका इस्तेमाल indiancuisine में किया जाता है। Bangladesh में और Nepal में भी इस मसाले का यूज़ किया जाता है। तो खाना पकाने के टाइम पर दाल या सब्जियों में इसका तड़का लगाते हैं, शुरुआती या बाद का। तो इससे हमारी सब्जियों और दालों का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है खाने में। और फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल हम अचार बनाने के लिए भी करते हैं, तो अचार के मसाले को बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये मैंने ले लिया है एक चम्मच भर के सौंफ और एक बड़ा चम्मच ले लिया है मैंने मेथी दानों को, एक बड़ा चम्मच मैंने ले लिया है कलौंजी को, एक बड़ा चम्मच ले लिया है मैंने ज़ीरे को और एक चम्मच ले लिया है काला सरसों को। तो सबको हमने बराबर मात्रा में लिया है क्योंकि इसे बराबर मात्रा में मिलाना है। तो ये रहे मेरे पांच मसाले। अब हमें क्या करना है कि एक बाउल में इन सब मसालों को डाल देना है। ये मैंने ज़ीरा डाल दिया, ये मेथी और सौंफ भी डाल दिया है मैंने, ये मैंने डाल दिया है काला सरसों और ये डाल दिया मैंने कलौंजी को। सबको डाल देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मसाला बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए, ये पांच मसालों को मिक्स करके मैंने मसाला तैयार कर लिया है। इसे हम यूज़ कर सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए, बहुत दिनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपको मार्केट में भी बना बनाया मिल जाता है। छोटे पैक या बड़े पैक में आप ले सकते हैं मार्केट से panchphoran के नाम से। इसका तड़का अपनी सब्जियों और दालों में लगा के ज़रूर देखिए, flavour बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही टेस्ट बढ़ जाएगा खाने का। तो फ्रेंड्स, अगर बात करें कलौंजी की, तो ये कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद करता है, कैंसर फाइटिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें होती है, लिवर को प्रोटेक्ट करता है और स्टमक अल्सर से भी बचाव करता है। बात कर लेते हैं ज़ीरे की, तो इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ होती है और ये डायरिया को भी ठीक करने में मदद करता है।
ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, बैक्टीरिया से फाइट करता है और वेट लॉस में भी मदद करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जिससे आप हेल्दी महसूस करते हैं, एनर्जेटिक महसूस करते हैं। बात कर लेते हैं हम काले सरसों की, जो कि हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है और इम्प्रूव करता है मेटाबॉलिज्म और पाचन को भी सही रखता है। बात कर लेते हैं मेथी दानों की, तो ये कंट्रोल करता है हमारा ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है और हार्ट बर्न की समस्या है तो ये उसमें भी बहुत कारगर है। अगर हम बात करें सौंफ की, तो यह हमारे हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और ब्रेस्ट फीडिंग कोई वुमेन कराती है तो उसके लिए भी बहुत अच्छा होता है। कैंसर फाइटिंग प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती है इसमें और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हमें इन मसालों से मिलते हैं। तो आप भी यूज़ करें इस मसाले को अपने खाने में और स्वाद भी बढ़ाएं और सेहत भी। तो फ्रेंड्स, अगर ये जानकारी आज आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मिलेंगे ऐसी ही जानकारी से भरी हुई नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.